अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैंने एक पेशेंट का chest xray किया था तो पेशेंट थोड़ा ऑब्लिक था, जिसकी वजह से xray में चेंजेस नज़र आ गई और मुझे xray रिपीट करना पड़ा। एक्चुअली ये आईसीयू का बेबी था, इसलिए इसकी पोजीशन चेंज करना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए जिस पोजीशन में पेशेंट था इस पोजीशन में ही xray कर दिया था। चलें डिस्कस करते हैं कि क्या चेंजेस देखने को मिली। xray में आप देख रहे होंगे कि लेफ़्ट लंग आपको ऑब्लिक नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से इसका हार्ट साइज़ भी ठीक से पता नहीं चल रहा। और सेकेंडली आप देखेंगे कि जो सर्कल टाइप की आपको वायर नज़र आ रही है, इसको स्टर्नोटमी वायर कहते हैं। ये स्पाइन के साथ बिल्कुल सेंटर में नज़र आनी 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 चाहिए चाहिए और ये लेफ़्ट लंग में नज़र आ रही है। अब हम इसका रिपीट xray देखते हैं, जिसमें डिफरेंस आपको क्लियरली नज़र आ जाएंगे। ये देखें, ये उसी पेशेंट का रिपीट xray है। इसमें आपको स्टर्नोटमी स्टर्नोटमी वायर स्पाइन के सेंटर में नज़र आ रही है और हार्ट साइज़ भी आसानी से देख सकते हैं और दोनों लंग्स क्लियरली नज़र आ रहे हैं। वीडियो बनाने का पर्पस आपको अवेयरनेस देना है है ताकि आप अपनी क्वालिटी को और radiography को इम्प्रूव कर सक कर सकें। तो फ्रेंड्स, थोड़ा सा हमें ध्यान दिया तो कितनी चेंजेस हमें नज़र आ गई, वरना फर्स्ट वाला xray देखकर डॉक्टर कोई पैथोलॉजी भी रिपोर्ट कर सकता है। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए और साथ साथ वीडियो को शेयर भी करते जाएं।